आ, सभी बच्चों को नमस्कार। और बेटा मेरे इस चैनल पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। और वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आप लोगों की एक तो मार्कशीट से रिलेटेड कि BA, BSc, BCom second year की और थर्ड ईयर की जो मार्कशीट है उसका क्या सीन है, किस किस क्लास की जो मार्कशीट है वो कॉलेजों में पहुंच गई है और कौन कौन सी मार्कशीट अभी जो है पहुंचना बाकी है और कब तक पहुंच पाएंगी। एक तो इसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। सप्लीमेंट्री के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे कि आप लोगों की जो सप्लीमेंट्री के एग्जाम्स हैं उनके फॉर्म कब से आएंगे भरने में और कब तक ये परीक्षाएं हो सकती हैं। रिवोल्यूशन के रिजल्ट के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे कि रिवोल्यूशन के रिजल्ट्स कब तक आ सकते हैं। रिवोल्यूशन के जो फॉर्म अभी भरे जा रहे हैं इसके ऊपर भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये एक कॉम्पैक्ट सा वीडियो है जिसमें हम लोग काफ़ी बातों के ऊपर चर्चा करेंगे। और जो स्टूडेंट्स नए हैं उन सभी से मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग जो है डिस्क्रिप्शन में जाकर के अपने व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप मैंने बनाए हुए हैं, उनके लिंक को वहाँ से आप देख करके और ज्वाइन कर लें। और यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने साथियों के साथ शेयर करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सिर्फ ऑफिशियल, आधिकारिक और बहुत रिलायबल न्यूज़ मिलती है। आ, मेरा उद्देश्य कहीं भी सिर्फ व्यू व्यूज़ के लिए काम करना नहीं है। मेरा उद्देश्य ये कि मैं अपने स्टूडेंट्स तक जो है प्रॉपर जो खबरें हैं, जो न्यूज़ है वो मैं आप लोगों तक शेयर करूं। तो मैं इस वीडियो को आगे चलाते टाइम पर एक तो ये कह देना चाहूँगा कि प्लीज़ आप अपने साथियों के साथ शेयर ज़रूर कर दें। जो भी आपके ग्रुप्स हैं, जो भी आपके लिंक्स हैं, व्हाट्सएप है, टेलीग्राम है या फिर जो भी आपके पास सोर्स है, वहाँ आप शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले मैं चर्चा करूंगा BA, BSc, BCom third year की मार्कशीट के ऊपर। देखिए बेटा, इस इस बारे में पहले हालांकि वीडियो में चर्चा की जा चुकी है। मैं बता दूं कि बीएससी थर्ड ईयर की जो मार्कशीट है वो आपके कॉलेजों में पहुंच चुकी है, बीकॉम की भी पहुंच चुकी है, और जो बीए की मार्कशीट है वो धीरे धीरे कॉलेजों में पहुंच जाएंगी। आ, मेरे सामने अगले पाँच सात दिन में जो है कॉलेजों में पहुंच जाएंगी। तो आप लोग अपने जो भी कॉलेज है वहां पे जाके पता करें। और ये जो सिलसिला है मार्कशीट के पहुंचने का वो धीरे धीरे चल रहा है और कोटा विश्वविद्यालय इसमें लगा हुआ है। और जिन बच्चों को लगता है कि कोटा विश्वविद्यालय काफ़ी पीछे है, मैं आपको बता दूं कि राजस्थान यूनिवर्सिटी ने तो अभी परिणाम जारी किया है और उसमें भी अभी कई बच्चों से मार्कशीट अपलोड करवाई जा रही है। तो ऐसा कम से कम कोटा यूनिवर्सिटी ने नहीं किया है। ये आप लोगों के लिए एक सुखद बात है कि ना दसवीं की मार्कशीट अपलोड करवाई, ना बारहवीं की, और फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आया है। और तो हम यूनिवर्सिटी में कमियां नहीं ढूंढें, पॉजिटिवनेस आप लोग देखें। तो मार्कशीट से रिलेटेड बात यही थी। सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए मैं बोलना चाहूँगा कि मार्कशीट का जो इशू है उसके ऊपर आप लोगों को यह कि अभी आपके मार्कशीट में कम से कम एक महीने का टाइम आप लोग मान के चले, क्योंकि दो फरवरी तक तो आपके ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं रिवोल्यूशन के, और रिवोल्यूशन के फॉर्म के भी लगभग पंद्रह से बीस दिन बाद जो है मार्कशीट आप लोगों तक आएगी। तो आप लोग तय मान के चले कि 20 फरवरी के आसपास जो है आप लोगों तक मार्कशीट के आने के आसार हैं। तो उससे पहले मार्कशीट जो है आना थोड़ा सा मुश्किल है। ये जो है बीएससी, बीओ, बीकॉम और बीए जो सेकंड ईयर के बच्चे हैं उन दोनों के लिए है, साथ में एमए प्रीवियस के स्टूडेंट्स के लिए भी है, MA, MSc, MCom previous year के बच्चों के लिए है। एक बात मैं ये आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि रिवोल्यूशन के लिए आप लोग परेशान ना हो, भ्रमित ना हो। रिवोल्यूशन में ऑनलाइन नेट की मार्कशीट जो है चल रही है, कहीं ओरिजिनल मार्कशीट नहीं मांगी जा रही है। आप लोग ई मित्र पे जाइए, फॉर्म भरिए, वहाँ से जो आपको फॉर्म का प्रिंट आउट चालान के सहित आप लोग लीजिए, उसके साथ नेट की मार्कशीट लगाइए और उसे यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा को भेज दीजिए। बस यही एकमात्र प्रक्रिया है, इसके अतिरिक्त कोई भी प्रक्रिया नहीं है। इसके अतिरिक्त कोई भी प्रक्रिया जो है नहीं है। तो ये जो है बहुत अच्छी और सुखद बात है कि आप लोग परेशान ना हो और आप लोग यहाँ से इस, इसका जो है इस प्रक्रिया का पालन कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त सप्लीमेंट्री के फॉर्म के बारे में बहुत से बच्चे पूछ रहे हैं। मैं आपको बता दूं बेटा कि सप्लीमेंट्री की जो प्रक्रिया है ना, ये आ, मेरे हिसाब में सप्लीमेंट्री के फॉर्म जो है दो तारीख के बाद भरे जाएंगे। जैसे ही रिवोल्यूशन के फॉर्म की प्रक्रिया कंप्लीट होगी, आपके सप्लीमेंट्री के आवेदन मांग लिए जाएंगे। लेकिन जिन बच्चों की सप्लीमेंट्री आई है वो लोग भी रिवोल्यूशन का फॉर्म भर सकते हैं। जो लोग फेल हुए हैं वो भी रिवोल्यूशन का फॉर्म भर सकते हैं। जिनकी परसेंटेज कम बनी है वो भी रिवोल्यूशन का फॉर्म भर सकते हैं। तो रिवोल्यूशन के लिए हर स्टूडेंट्स जिसके मन में यह है कि उसके नंबर कम आए हैं वो अपीयर हो सकता है, आवेदन कर सकता है। लेकिन मैं पुनः दोहरा दूं, रिवोल्यूशन में नंबर घट भी सकते हैं, बढ़ भी सकते हैं और नो चेंज भी रह सकता है। आप लोग इस चीज को बिल्कुल भी नहीं मान के चलें। कुछ लोग ये अफवाहें फैलाते हैं कि रिवोल्यूशन में कॉपी चेक नहीं होती है। मैं आपको बता दूं कि रिवोल्यूशन में कॉपी चेक होती है और उसी तरीके से होती है जिस तरीके से होनी चाहिए। उसमें किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ नहीं होती है, कॉपी प्रॉपर चेक होती है। ये मैं आपको एश्योर्ड करना चाहूंगा कि रिवोल्यूशन में तो कॉपी बहुत अच्छे तरीके से चेक होती है, क्योंकि मेन एग्जाम में तो फिर भी 300 का बंडल होता है, रिवोल्यूशन में 2, 4, 6, 8, 10, 20 कॉपियां होती है जिसमें एग्जामिनर ज़्यादा फोकस होता है। तो रिवोल्यूशन में आप लोग ये ना सोचें कि नंबर बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। यदि आपने अच्छा नहीं लिखा हुआ होगा तो निश्चित मान के चले कि अंकों में कमी भी हो सकती है। तो मैं डरा नहीं रहा हूं, लेकिन एक फैक्ट से आपको अवगत करा रहा हूं कि ऐसा ही होता है। कुछ बच्चों के मन में ये भ्रम रहता है कि साहब रिवोल्यूशन में तो हमारे तो पहले से ही कम नंबर हैं, 30-35 नंबर हैं, इसमें से कोई क्या कम करेगा, तो ऐसा नहीं है। इसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे फर्स्ट ईयर के बच्चों के लिए। देखिए, फर्स्ट ईयर का रिजल्ट जो है 2021 वालों का तो आ गया, लेकिन 2020 वालों का नहीं आया है। इसके बारे में बहुत से बच्चे पूछ रहे थे। तो रिवोल्यूशन के बारे में मैं आप सबसे ये कहना चाहूँगा कि रिवोल्यूशन के लिए सॉरी, जो फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं 2020 वाले, उनके रिजल्ट की प्रक्रिया क्या रहेगी। देखिए, जो इस साल के बच्चे हैं उनका परिणाम तो जो है घोषित किया गया दसवीं और बारहवीं के अंकों के आधार पर, लेकिन पिछले साल का जो परिणाम है ना वो आपके इस साल के सेकंड ईयर के परिणाम के आधार पर आएगा, वो दसवीं बारहवीं के बेस पर नहीं आएगा। तो आप लोग इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखें, अपने दिमाग में बैठा के रखें कि यदि आपकी सेकेंड ईयर में जितनी भी परसेंटेज है उसी के बेसिस पर आपका फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आने वाला है, तो परेशान नहीं हो। एक और जो क्वेश्चन बहुत से बच्चे कर रहे थे कि सर इस साल कोई सेकेंड ईयर में फेल हो गया तो उसको फर्स्ट ईयर में फेल माना जाएगा क्या? तो मैं आपको बता दूं कि वो फर्स्ट ईयर में उसको प्रमोट ही माना जाएगा, लेकिन सेकेंड ईयर उसको दोबारा देना पड़ेगा। उसके बाद जब वो पास होगा तब उसी के आधार पर उसको फर्स्ट ईयर में पास मानेंगे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जो पुराने बच्चे हैं जिन्होंने इस साल सेकेंड ईयर की एग्जाम दी थी, उन बच्चों के लिए मैं बोल रहा हूं जिनका इस साल सेकेंड ईयर का एग्जाम हुआ था, फर्स्ट ईयर जिनका पिछले साल था, यदि कोई इस साल सेकेंड ईयर में फेल हुआ है तो आ, उसको फर्स्ट ईयर में प्रमोट तब माना जाएगा तब वो अगले साल सेकेंड ईयर देगा, सेकेंड ईयर में पास होगा, तब उसके बेसिस पर उसको फर्स्ट ईयर में पास माना जाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि कई बच्चों ने इससे संबंधित प्रश्न किए थे, सवाल किए थे, तो मुझे लगा कि मुझे इस बारे में आप लोगों के साथ संवाद करना चाहिए, तो इस डाउट को भी मैं दूर कर, कर दूं आप लोगों के। 2022 के परीक्षा के पैटर्न के बारे में और 2022 की एग्जाम के बारे में, एग्जाम फॉर्म के बारे में हम लोग जो है एक कॉम्पैक्ट सा बिल्कुल अलग से 2022 के बारे में चर्चा करेंगे, पूरे राजस्थान के बारे में भी चर्चा करेंगे कि क्या पैटर्न होगा, किस तरीके का होगा और क्या पिछले साल की तरह जो है डेढ़ घंटे का पेपर होगा या तीन घंटे का होगा या पूरा सिलेबस आएगा या आधा सिलेबस आएगा। इस तरह की बातों के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे और निश्चित तौर पर अगले वीडियो में हम लोग 2022 की जो मुख्य परीक्षा है कॉलेजों में उसके ऊपर एक वीडियो बनाएंगे। और वो वीडियो इसलिए बनाएंगे क्योंकि मैं आपको एक प्रकार से ये कहना चाहूँगा कि भ्रम में ना रहें, रियलिटी को आप लोग पहचानें, समझें, जानें और उसके साथ अपने करियर को जोड़ें और अपने करियर के साथ कम से कम खुद तो ना खेलें, ठीक है ना। तो इस वीडियो को मैं यहीं समराइज करता हूँ। उम्मीद है कि इसमें भी आपको काफ़ी डाउट्स जो है क्लियर हुए होंगे। और आप लोग जितने भी नए बच्चे हैं मैं उनसे कहूँगा कि आप लोग व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर मेरे साथ जुड़े रहिए। आपको विश्वविद्यालय या कॉलेज से रिलेटेड लगभग सारी सूचनाएं मैं निरंतर इस चैनल के माध्यम से आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, आपको अपडेट करूंगा। Thank you so much.